हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग AutoCAD में सर्कल ड्रॉ करना सीखेंगे और देखेंगे कि कितना तरीका से हम सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सर्कल कमांड का यूज़ हम लोग दो तरीका से कर सकते हैं। फर्स्ट तो हम सिंपली सी प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे, हमारा सर्कल कमांड सेलेक्ट हो जाएगा। अदरवाइज़ हम लोग सर्कल के आइकन पे भी जाके सर्कल कमांड को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग सर्कल को कितना तरीका से ड्रॉ कर सकते हैं वो देखेंगे। तो हमारा फर्स्ट टाइप है Center,Radius. तो हम Center,Radius को सिलेक्ट करते हैं। अब देखिए, इस सर्कल को ड्रॉ करने के लिए हम कहीं भी क्लिक करेंगे और जिस पॉइंट पे हम क्लिक किए वो सेंटर पॉइंट होगा। अब हम लोग रेडियस फिल करेंगे। तो रेडियस हम 10 mm फिल कर लेते हैं और एंटर प्रेस करेंगे। तो देखिए, ये 10 mm रेडियस का सर्कल ड्रॉ हो गया। अब हमारा अगला सर्कल है Center,Diameter. तो Center,Diameter के लिए हम लोग Center,Diameter सेलेक्ट करेंगे। अब हम लोग कर्सर को कहीं भी क्लिक करेंगे, वो हमारा सेंटर पॉइंट होगा। तो अब हमें Diameter फिल करना है। तो Diameter हम लोग 40 mm फिल करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। तो देखिए, ये 40 mm Diameter का सर्कल ड्रॉ हो गया। अब हमारा अगला सर्कल है 2 पॉइंट। जब हमें दो पॉइंट के बीच अगर सर्कल ड्रॉ करना हो तो हम 2 Point circle को सिलेक्ट करते हैं। अब देखिए, अगर हमें ये दो पॉइंट के बीच हमें सर्कल ड्रॉ करना है तो हम फर्स्ट पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और सेकंड पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे। देखिए, ये सर्कल ड्रॉ हो गया। अब हमारा अगला सर्कल है 3 पॉइंट। जब हमें 3 पॉइंट के बीच अगर सर्कल ड्रॉ करना हो तो 3 Point circle को सिलेक्ट करते हैं। तो हम इसे सिलेक्ट कर लेते हैं। अब देखिए, मान लीजिए ये 3 लाइन है, 3 लाइन के बीच हमें सर्कल ड्रॉ करना है। तो हम फर्स्ट पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे, फिर सेकंड पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे और देखिए थर्ड पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे, हमारा सर्कल ड्रॉ हो गया। ये 3 Point circle है। अब हमारा अगला सर्कल है tan tan radius. Tan का मतलब होता है टेंजेंट, तो हमें टेंजेंट टेंजेंट रेडियस का सर्कल ड्रॉ करना है। तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे। तो हम फर्स्ट लाइन को सिलेक्ट करेंगे और सेकेंड लाइन को सिलेक्ट करेंगे और अब हमें रेडियस फिल करना है। तो रेडियस हम लोग 20 mm फिल कर देते हैं और एंटर प्रेस कर देते हैं। तो देखिए, ये Tan Tan Radius का सर्कल ड्रॉ हो गया। अब हमारा अगला सर्कल है Tan Tan Tan, मतलब टेंजेंट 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 सर्कल। तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे और देखिए, हमें ऐसा सर्कल ड्रॉ करना है जो ये तीनों लाइन को टच करे, मतलब तीनों लाइन पे टेंजेंट हो। तो हम फर्स्ट लाइन को सिलेक्ट करेंगे, फिर सेकंड लाइन को सिलेक्ट करेंगे और थर्ड लाइन को सिलेक्ट करेंगे। तो देखिए, ये सर्कल तीनों लाइन को टच कर रहा है, मतलब तीनों लाइन पे टेंजेंट है। तो ये था हमारा सर्कल कमांड। Thank you.